दोस्तों, आपने सुना होगा, जब ऊपर वाला देता है तो छप्पर फाड़ कर देता है, जब लेता है तो लिंटर भी फाड़ कर ले लेता है। कुछ ऐसी कहावतें आपने अक्सर सुनी होंगी। तो दोस्तों, ये कहावत जितनी भी पुरानी कहावतें हैं, सब सही होती हैं। इसका हमारे पास एक जीता जागता इस वक्त उदाहरण कोरोना वायरस के डर से। जी हाँ दोस्तों, ये जो इस वक्त महामारी चल रही है कोरोना वायरस की, इसके डर से एक गरीब कारपेंटर शहर से गांव की ओर भागता है, यानी कि अपने घर की तरफ आता है। कितनी मुसीबतें झेलते हुए वह आता है और आने से एक दिन पहले उसने एक लॉटरी का टिकट लेकर जेब में रख लिया था, जो घर आने के बाद उसे अपने कपड़ों में अचानक हाथ लगा और उसमें देखा उसने कि मेरी लॉटरी निकल गई है और वो करोड़पति बन गया है। तो दोस्तों, ये खबर आज हम आपको इसलिए सुनाने जा रहे हैं क्योंकि आपने सुना होगा कि जब ऊपर वाला देता है तो छप्पर फाड़ कर देता है और जब लेता है तो लिंटर फाड़ कर लेता है। तो चलिए, पूरी खबर क्या है ये आपके लिए हम लेकर आए हैं। कोरोना के डर से भागा और करोड़पति बन गया कारपेंटर। जी हाँ दोस्तों, पूरी खबर कोलकाता राज्य ब्यूरो की है। पूरे विश्व में कोरोना वायरस से हड़कंप मचा है। भारत में रविवार को जनता कर्फ्यू के बाद बंगाल समेत कई राज्यों में सोमवार से लॉकडाउन शुरू हो गया। संक्रमित लोगों की संख्या के साथ साथ मौत के आंकड़े भी लगातार बढ़ते जा रहे हैं। भारत सरकार अपनी तरफ से इस पर लगाम कसने के लिए पूरी कोशिश कर रही है। कोरोना वायरस के चलते देश भर में लोगों को अपने कामकाज बंद कर गांव लौटना पड़ रहा है। इससे लोगों का रोज़गार जा रहा है और परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। ऐसे ही एक बंगाल के एक कारपेंटर को भी केरल में अपना काम बंद कर गांव लौटना पड़ा। लेकिन अच्छी बात यह है कि एक लॉटरी ने उसकी किस्मत बदल दी, एक लॉटरी ने उसे करोड़पति बना दिया है। बंगाल के Murshidabad ज़िले इजारुल के केरल में कारपेंटर का काम करता था। वहां उसे दैनिक मजदूरी हज़ार पंद्रह सौ रुपये मिलते थे। कोरोना के डर से वह गांव लौट रहा था, लौट आया। एक हफ्ते पहले तक गांव में रोज़गार को लेकर परेशान था। इजरा इजारुल के घर में उसकी पत्नी, तीन बच्चे के अलावा उनकी माँ और पिता हैं। इजारुल को एक दिन पहले पता चला कि उसकी लॉटरी लग गई और वह करोड़पति बन गया। असल में कोरोना को लेकर अफरा तफरी के बीच ही उसने लॉटरी का एक टिकट ख़रीदा था। उसे याद ही नहीं था कि उसे लॉटरी का टिकट ख़रीदा है। बाद में उस उसने उसे पता चला तो वह बहुत खुश है। इसे कहते हैं किस्मत का खेल।
एक और कोरोना वायरस से लोग आतंकित हैं और लाखों लोगों का रोज़गार ख़त्म हो चुका। लाखों के रोज़, लाखों के रोज़गार इस वक्त बंद पड़े हैं। वहीं इस कारपेंटर के लिए यह वरदान जैसा बन गया। जी हाँ दोस्तों, जो कहावत है, जब ऊपर वाला देता है तो छप्पर फाड़ कर देता है तो ये कहावत यहाँ पर बिल्कुल सच होती नज़र आती है। और जितनी भी कहावतें पुरानी होती हैं, सदियों पुरानी होती हैं, वो आज भी उनके उदाहरण बिल्कुल वैसे ही होते हैं जैसे अब से सैकड़ों साल पहले थे। तो दोस्तों, ये अगर ख़बर आपको पसंद आती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ना करें, लेकिन हमारी इस वीडियो को वायरल ज़रूर करें, एक दूसरे को इसको पहुंचाएं ताकि पता चल सके कि आज कोरोना वायरस में भी किसी के रोज़गार ना होते हुए भी कोई करोड़पति कैसे बना, उसकी इस सच्ची कहानी को उस तक ज़रूर पहुंचाएं। तो दोस्तों, मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में। धन्यवाद।